Hello दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों अब हम डिस्कशन करेंगे निफ्टी 50 के बारे में। बैंक निफ्टी के एनालिसिस की वीडियो आपको प्रोवाइड की जा चुकी है, वहाँ पे काफ़ी बेहतरीन लॉजिक और सेटअप का डिस्कशन किया गया है जो कि आपको काफ़ी पसंद आया और आपको काफ़ी मज़ा भी आया उन चीज़ों को सीखने में। काफ़ी नई चीज़ें बताई गई है, आप जाके देख सकते हैं बैंक निफ्टी वाली वीडियो। यहाँ पे हम डिस्कशन करेंगे निफ्टी 50 के बारे में। आइए इसे थोड़ा सा डिटेल से समझते हैं। जैसे कि मार्केट में जो मोमेंटम चल रहे हैं, मार्केट में आपके लिए एक अपॉर्चुनिटी कहाँ पे बनी? शुरुआत में ही मार्केट ने यहाँ पे ट्रेडिंग डे लो का भी ब्रेकडाउन दिया और अपने प्रीवियस डे लो का भी ब्रेकडाउन दिया। एक बेहतरीन से सेटअप आपके लिए मार्केट ने यहाँ पे बना के दिए, आपको अपॉर्चुनिटी यहाँ पे क्रिएट करके दी। दूसरी चीज, यहाँ पे आपके लिए एक बुलिश पैटर्न नजर आ रहा है। कौन सा पैटर्न नजर आ रहा है ये आपको कमेंट करके बताना है। यहाँ पे भी आपके लिए अपॉर्चुनिटी बनी और मार्केट ने इस पे बेहतरीन सा सपोर्ट भी दिखाया, टाइम स्पेंड किया और फिर आपको यहाँ पे फिर से एक बुलिश पैटर्न मार्केट ने क्रिएट करके दिया और एक मोमेंटम दिखाया। हालांकि ऊपर की तरफ आपके लिए एक ही रुकावट थी। कौन सी रुकावट थी? आपके लिए सिंपल सी ये वाली रुकावट थी, क्योंकि यहाँ पे आपका प्रीवियस डे लो है और ये प्रीवियस डे लो आपके लिए रिजेक्शन का काम कर सकता है। लेकिन इसने रिजेक्शन का काम क्यों नहीं किया? क्योंकि अगर आप जानते हैं कौन सा सेटअप यहाँ पे बन रहा है, ये आपका होमवर्क रहेगा, उसका एक्टिवेशन ही इस कैंडल के बाद हुआ है और इस कैंडल ने आपको प्रीवियस डे लो का ब्रेकआउट भी दे दिया है, साथ ही साथ आपके लिए ये बुलिश पैटर्न का एक्टिवेशन भी किया है, साथ के साथ मार्केट ने जो ये रेंज बना रखी थी इसका भी ब्रेकआउट दिया है। यानी कि इस वाली कैंडल ने आपको तीनों काम करके दिए हैं। पहला कौन सा काम, जो यहां पे बुलिश पैटर्न बन रहा है इसका एक्टिवेशन। दूसरा कौन सा काम, दूसरा जो यहां पे एक रेजिस्टेंस जोन मार्केट ने क्रिएट किया था इसका ब्रेकआउट। तीसरा कौन सा काम, जो आपके लिए यहां पे प्रीवियस डे लो था इसका भी आपको ब्रेकआउट मिला है। चीजें आपको यहां पे क्लियर हुए कि नहीं? इसके बाद जो आपके लिए रेजिस्टेंस था ये प्रीवियस डे क्लोजिंग था, इसका भी आपको ब्रेकआउट मिलता है, तो आपके लिए ट्रेडिंग डे हाई अगला रेजिस्टेंस था। ये मोमेंटम ही मोर देन सफिशिएंट था। अगर आप इजीली मार्केट को समझना जानते हैं तो इतना मोमेंटम ही बहुत मोर देन सफिशिएंट था। कुल मिला के बात ये है। उसके बाद फिर मार्केट ने क्या किया, देखो दोस्त, आपको थोड़ा सा नजर बैंक निफ्टी में भी रखनी चाहिए, चाहे आप निफ्टी 50 में ट्रेड करते हो, और अगर आप बैंक निफ्टी में ट्रेड करते हो तो थोड़ी नजर आपकी निफ्टी 50 पे भी होनी चाहिए कि किस तरीके से मोमेंटम दिखा रही है। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं, अगर आप ध्यान से देखेंगे, हालांकि इसके पास भी एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है 19,800, ये हमने डिस्कशन किए थे। इसके बाद है 20,000, अगर यहां पे होता वो और ज्यादा बेहतर रहता। लेकिन अगर आपने बैंक निफ्टी वाली वीडियो देखी है या साथ साथ में आप बैंक निफ्टी पे भी नजर रख रहे हैं तो आपको दिखाई देगा कि कहीं ना कहीं बैंक निफ्टी एक राउंड लेवल के पास था। भाई हो सकता है यहां पे निफ्टी 50 की बात करें 19,800 के पास था और ये 45,000 पे था, यानी कि दोनों ही इंपॉर्टेंट लेवल के पास थे। या तो निफ्टी 50 इसका ब्रेकआउट देके बैंक निफ्टी को ऊपर खींच लेता, ये भी पॉसिबिलिटीज कई बार हुई है और कई बार आपके साथ डिस्कशन की गई है। या फिर बैंक निफ्टी इसका ब्रेकआउट देता, ये निफ्टी 50 को ऊपर खींच लेता। इस तरह की पॉसिबिलिटीज मैंने आपको कई बार समझाई हुई है। जब जब जो सिचुएशन दिखाई देती रहती है वो हम मार्केट में डिस्कस करते रहते हैं। यहाँ पे क्या सिनेरियो बन रहा है, ये भी अपने एक इंपॉर्टेंट लेवल पे रेजिस्टेंस की तरह एक्ट कर रहा है और बैंक निफ्टी भी अपने इंपॉर्टेंट लेवल पे रेजिस्टेंस की तरह एक्ट कर रहा है। तो इसका मतलब यहां से हमें एक बात तो समझ में आ रही है कि बाइंग साइड अगर हम जाएंगे या तो इसके ब्रेकआउट के अगर प्राइस ऊपर सस्टेन होता है, यहां पे भी इसके ब्रेकआउट के और प्राइस ऊपर सस्टेन हो रहा है, नहीं तो पॉजिटिव साइड हम कोई भी पोजिशन नहीं लेंगे। अब फिर से आपके मन में एक सवाल आएगा, अगर आपने बैंक निफ्टी वाली वीडियो देखी है वहां पे मैंने एक डिस्कशन किया है, अगर किसी इंपॉर्टेंट लेवल का मार्केट ब्रेकआउट दे रहा है और हम ट्रेड में पहले से बैठे हुए, भाई यहां पे भी हम ट्रेड में पहले से बैठे थे और यहां पे भी हम ट्रेड में पहले से बैठे थे, तो हमें बैठे रहना चाहिए, ये चीज मैंने समझाई थी। लेकिन यहां पे ब्रेकआउट नहीं मिल रहा है, मार्केट साइडवेज जाने की कोशिश कर रहा है, तो इसलिए अपनी प्रॉफिट बुकिंग करो। अगर सीधे ही सीधे मार्केट ब्रेकआउट दे देता तो हम ट्रेड में बैठे रहते, अपना स्टॉप लॉस उठा के यहां पे पुट कर देते। ये भी क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा माइंड में। देखो कोई भी कंफ्यूजन रहे आपको कमेंट करना है, पूछना है, ज्यादा लोगों की समस्या होगी तो हम उसे डिस्कस कर देंगे। ये जरूरी चीज थी तो इसलिए मैंने यहाँ पे डिस्कस कर दी। इसके बाद हमें यहां से ये मैंने दोनों का समझाया क्यों भाई, दोनों का मैंने यहां पे कंपैरिजन क्यों किया, सिर्फ यही समझाने के लिए कि पॉजिटिव साइड अपॉर्चुनिटी कब बनती, चाहे वो बैंक निफ्टी की बात हो चाहे वो निफ्टी 50 की बात हो। अब यहां से हमें क्लियर क्लियर ये समझ में आ गया कि मार्केट यहां पे रेजिस्टेंस की तरह एक्ट कर रहा है। फिर से मन में वही सवाल उठ जाता है, काफी लोगों ने मेरे से पूछा भी है कमेंट करके और मैंने बार बार जवाब दिया है कि अगर पॉजिटिव साइड अपॉर्चुनिटी नहीं बन रही तो क्या नेगेटिव साइड पोजीशन बना ले। जवाब क्या है आपके अंदर से भी अभी तक आना चाहिए, नहीं भाई अगर मार्केट रेजिस्टेंस की तरह एक्ट कर रहा है तो इसका मतलब ये नहीं होता कि आप नेगेटिव साइड पोजीशन बना के बैठ जाए, क्योंकि मार्केट क्या पता साइडवेज हो जाए। भाई अगर नेगेटिव साइड मार्केट को जाना है वो आपको अपॉर्चुनिटी देगा। जैसे बैंक निफ्टी वाली वीडियो में मैंने क्या डिस्कस किया था मार्केट ने यहाँ पे जो एक रेजिस्टेंस लाइन बनाई है इसका ब्रेकडाउन दिया है, आपको अपॉर्चुनिटी दी है। वही सिचुएशन आप निफ्टी 50 में भी देख सकते हैं। यहाँ पे मार्केट ने जो ये ट्रेंड लाइन बनाई है इसका मार्केट ने ब्रेकडाउन दिया है, लेकिन हमारा ट्रेंड लाइन पे रूल क्या कहता है, अगर ट्रेंड लाइन हमें मिल रही है, ब्रेकडाउन मिल रहा है, तो हम पिछले सपोर्ट को देखेंगे क्या मार्केट उससे नीचे जा रहा है। अगर रेजिस्टेंस की सिचुएशन बन रही है तो अगर मार्केट ब्रेकआउट दे रहा है तो हम पिछले रेजिस्टेंस को देखेंगे क्या उसका ब्रेकआउट मिल रहा है कि नहीं। तो यहाँ पे हमारे लिए पिछला सपोर्ट ये है, हम इस पे डिसाइड करेंगे कि मार्केट ने यहाँ पे ब्रेकडाउन दिया तो यहाँ पे देखो कितना बेहतरीन मोमेंटम मिला। देखो लॉजिक एक ऐसी चीज है, अगर आप इन्हें समझने लग गए तो आप सिंपल प्राइस एक्शन पे भी काफी बेहतर कर सकते हो। तो यहाँ पे आपके लिए कौन कौन सी अपॉर्चुनिटी बनी, पहली है यहाँ पे बुलिश कैंडलस्टिक पैटर्न आपको दिखाई दिया, कौन सा दिखाई दिया आपको कमेंट करके बताना है। कैंडल ने पूरी तरीके से इंगल्फ कर लिया, यहाँ पे आपको एक हिंट सा दे दिया है मैंने, इंगल्फ करते हुए आपको साफ साफ दिखाई दे रहा है। एक अपॉर्चुनिटी आपके लिए यहाँ पे बनी ट्रेंड लाइन के ब्रेकडाउन के बाद। अब सिर्फ ट्रेंड लाइन के ब्रेकडाउन पे ही ट्रेड नहीं की जा सकती, हमारे पास एक वैलिड रीजन ये भी था कि ये ऊपर रेजिस्टेंस की तरह एक्ट कर रहा था और कहीं ना कहीं आपको काइंड ऑफ एक पैटर्न भी नजर आ रहा हो ट्रायंगल वाला, और साथ ही साथ हम बैंक निफ्टी पे भी नजर रख रहे थे। बैंक निफ्टी पे क्या सिचुएशन थी, बैंक निफ्टी पे भी सिमिलर चीज ही होती नजर आ रही थी और एक राउंड लेवल से मार्केट रिजेक्शन लेने की कोशिश कर रहा था। चीजें यहाँ पे समझ में आई। अब कल के लिए थोड़ी सी नजर डाल लेते हैं। कल से मतलब मंडे को जब मार्केट ओपन होगा उसके लिए हमें किस तरीके से तैयारी करनी है उन चीजों को थोड़ा सा समझ लेते हैं। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि अगर आप इन पैटर्न्स को समझना चाहते हैं, जैसे प्रीवियस डे हाई ब्रेकआउट या प्रीवियस डे लो ब्रेकडाउन या फिर प्रीवियस डे हाई ब्रेकडाउन या फिर प्रीवियस डे लो ब्रेकआउट या फिर ट्रेडिंग डे हाई ब्रेकआउट या ट्रेडिंग डे लो ब्रेकडाउन, बहुत सारी स्ट्रेटेजीज हैं, बहुत सारे सेटअप हैं। तो इन सभी पे फिलहाल 30% का ऑफ चल रहा है। प्रॉपर एग्जाम्पल के साथ आपको समझाया गया है कि आपका एंट्री पॉइंट क्या होना चाहिए, स्टॉप लॉस आपको कहाँ पे लगाना चाहिए, टारगेट आप क्या लेके चल सकते हो। देखो स्टॉप लॉस हिट होते हैं, हर स्ट्रेटेजी में हिट होते हैं, कोई भी स्ट्रेटेजी 100% परफेक्ट नहीं होती है, लेकिन इससे आपको बहुत बेहतर आइडिया लग जाता है। और किसी भी स्ट्रेटेजी की एक्यूरेसी आपके हाथ में होती है कि आप मार्केट को कितना समझते हैं, किस दिन आप उस स्ट्रेटेजी को अवॉइड कर रहे हैं, किस दिन उस स्ट्रेटेजी पे आप काम कर रहे हैं, वो चीज़ें धीरे धीरे एक्सपीरियंस से इंप्रूव होती है। तो फिलहाल अगर आप इन सभी चीज़ों को समझना चाहते हैं प्रॉपर एग्जांपल के साथ तो 30% का ऑफ चल रहा है। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा, नहीं तो प्ले स्टोर पे भी जाएंगे आप, वहां पे चैनल का नाम सर्च करेंगे तो वहां पे भी आपको एप्लीकेशन मिल जाएगी। तो फिलहाल हम आगे बढ़ते हैं, डिस्कशन करते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं काफी दिनों से एक नेगेटिव मोमेंटम मार्केट में चला हुआ है।
नेगेटिव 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 नेगेटिव, ये सिचुएशन हमें नजर आ रही है। मार्केट गिरता जा रहा है, ये सिचुएशन भी दिखाई दे रही है। मैं आपको हमेशा एक बात कहता हूं, मार्केट ना तो कभी ऐसे चल सकता है ना ही कभी ऐसे चल सकता है, क्योंकि यहां पे जो लोग बाइंग कर रहे हैं वो प्रॉफिट बुकिंग भी करेंगे, प्रॉफिट बुकिंग करेंगे तो वो सेल करेंगे, सेल करेंगे, मार्केट में कुछ ना कुछ गिरावट आएगी, जिसे आप प्रॉफिट बुकिंग के नाम से जानते हैं। ठीक वैसे अगर मार्केट में कोई सेलिंग कर रहा है, मार्केट गिर रहा है, तो वो भी अपना प्रॉफिट बुक करेगा। प्रॉफिट बुक करने के लिए वो बाई करेगा, तो आपको कुछ ना कुछ एक मोमेंटम देखने को मिलेगा। पहला ये केस होता है। कई सिचुएशन में मार्केट साइडवेज होता हुआ भी दिखाई देता है। ये दोनों चीजें मैंने आपको पहले भी समझाई हुई है। अब इसमें कब आएगी वो तो कहा नहीं जा सकता, लेकिन हम क्या कर सकते हैं, ये चीज हमें नजर आ रही है, हम तैयार रहेंगे, क्योंकि अगर रिवर्सल आता है तो हम प्रॉपर स्टॉप लॉस को फॉलो करेंगे, पहली चीज। दूसरी चीज, अगर बड़े टाइम फ्रेम के हिसाब से देखेंगे तो हमारे लिए जो एक रेजिस्टेंस नजर आ रहा है, सॉरी पहले सपोर्ट का बात कर लेते हैं। एक जो सपोर्ट नजर आ रहा है 19,600 पे नजर आ रहा है। अगर मार्केट इसका ब्रेकडाउन देके प्राइस नीचे सस्टेन करता है तो आपको और भी ज्यादा गिरावट मार्केट में देखने को मिल सकती है। उसके बाद जो सपोर्ट बनेगा 19,400 के अराउंड, और सबसे ही ज्यादा जो इंपॉर्टेंट है ये 19,200 के अराउंड। यहाँ पे आपने देखा मार्केट में पहले भी एक काफी अच्छा बाउंस यहाँ से हमें देखने को मिला था। बड़े टाइम फ्रेम के हिसाब से तो हमें ये चीजें नजर आ रही हैं, लेकिन अगर मार्केट यहीं पे चलो सपोर्ट पे आके रिवर्सल लेता है या यहीं से रिवर्सल लेने की कोशिश करता है, जो एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस रहेगा 19,800 रहने वाला है। उसके बाद हमारा 20,000 का तो रेजिस्टेंस है ही। तो ये सिचुएशन तो हमें बहुत ही सिंपल तरीके से प्राइस एक्शन के अकॉर्डिंग मार्केट में दिखाई दे रही है। लेकिन मंडे को हमें किस तरीके से करना है उन चीजों पे थोड़ी सी नजर डाल लेते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देखेंगे, अगर चार्ट को थोड़ा सा समझने की कोशिश करेंगे कि कहीं ना कहीं मार्केट ने इस जोन पे रिजेक्शन लिया है 19,800 पे, और शुरुआत भी आप देखेंगे शुरुआत भी इसी रिजेक्शन से हुई थी। कहीं ना कहीं मार्केट ने डबल टॉप बनाने की कोशिश की है। क्या नीचे भी कुछ नजर आ रहा है? नीचे भी मार्केट ने काइंड ऑफ डबल बॉटम बनाने की कोशिश की है। तो यानी कि दो चीजें तो मार्केट ने हमें पहले ही बता दी, एक तो ये वाली रेंज, एक ये वाली रेंज। क्योंकि अगर यहां से एक मोमेंटम आया तो हमें पता है कि अगला रेजिस्टेंस कहां पे है, या फिर यहां से नेगेटिव मोमेंटम आया तो किसके ब्रेकडाउन के बाद हमें नेगेटिव साइड प्लानिंग करनी है, तो वो भी मार्केट ने एक छोटी छोटी यानी कि मोटी सी बात हमें मार्केट ने एक आइडिया दे दी। अब इसका डिस्कशन कर लेते हैं एक एक चीज का थोड़ा सा डिटेल में। अगर मार्केट फ्लैट ओपन होके पॉजिटिव मोमेंटम दिखाता है, दोस्तों डिस्कशन करने से पहले मैं आपको बता दूं, आपके लिए किसी भी तरह का ना तो कोई बाय रिकमेंडेशन है ना ही कोई सेलिंग रिकमेंडेशन है। ये जस्ट एजुकेशनल पर्पज से बनाई गई एनालिसिस वीडियो है। इन्वेस्ट करने से पहले आपको अपनी रिसर्च करनी है, अपने इन्वेस्टर की सलाह लेनी है, क्योंकि प्रॉफिट भी आपका होने वाला है, लॉस की जिम्मेदारी भी आपको अपने आप लेनी है। अगर मार्केट फ्लैट ओपन होकर पॉजिटिव मोमेंटम दिखाता है तो खुद से सोचो क्या पॉजिटिव साइड बैठना जरूरी है। देखो जरूरी तो है, लेकिन किस लेवल के बाद। एक हल्की सी रुकावट हमारे लिए यहाँ पे है, यानी कि 19,720 के अराउंड, क्योंकि यहाँ पे आप देखेंगे 21st का डे लो भी है और एक मार्केट ने साइडवेज मोमेंटम दिखाया था, एक बेहतरीन सपोर्ट दिखाया था। यही रुकावट मार्केट ने 22 को भी दिखाई थी जब इस लेवल का ब्रेकडाउन दिया था, मार्केट ने यहाँ पे टाइम स्पेंड किया था और इसकी रेस्पेक्ट की थी एज ए रेजिस्टेंस। तो अभी भी हमारे लिए एक ये रेजिस्टेंस के रूप में काम कर सकता है। अगर इसका ब्रेकआउट मिलता है तो आपके लिए अगला रेजिस्टेंस बनेगा प्रीवियस डे हाई, यानी कि 19,800। यहाँ पे अगर आपको इसका भी ब्रेकआउट मिला तो आपके लिए सेटअप बन जाएगा प्रीवियस डे हाई के ब्रेकआउट का सेटअप। तो आपके लिए जो रेजिस्टेंस बनेगा 21st का डे हाई बनेगा। और अगर आप इस सेटअप के बारे में नहीं जानते, मैंने आपको आइडिया दे दिया है, 30% का ऑफ चल रहा है, ये एक दिन बाद ऑफर खत्म कर दिया जाएगा जो ये 30% का ऑफ चल रहा है। उम्मीद है आप इसका बेनिफिट उठा लेंगे। वहीं पे अगर मार्केट फ्लैट ओपन होकर आपको नेगेटिव मोमेंटम दिखाता है तो प्रीवियस डे लो का ब्रेकडाउन होने दो और प्राइस नीचे सस्टेन करने दो। पहला सपोर्ट तो बनेगा 19,600 के अराउंड और यहाँ पे आपके लिए प्रीवियस डे लो के ब्रेकडाउन वाला सेटअप भी बन जाएगा। वहीं पे अगर आपको गैप अप ओपनिंग देखने को मिलती है, इस सिनेरियो पे आप क्या करेंगे, इस सिनेरियो पे आप पूरा फोकस यहीं पे कर देंगे 19,720। अगर मार्केट इसी के आसपास आपको गैप अप ओपनिंग दे रहा है और मोमेंटम आता है तो आपके लिए पहला रेजिस्टेंस बनेगा 19,800, इसका ब्रेकआउट मिलता है तो 21st का डे हाई, इसका ब्रेकआउट मिलता है तो मार्केट इस गैप को फिल करने की कोशिश कर सकता है। वहीं पे अगर आपको गैप डाउन ओपनिंग मिलती है तो हम पूरा फोकस रखेंगे प्रीवियस डे लो पे। अगर मार्केट इसके आसपास गैप डाउन ओपनिंग देता है, ब्रेकडाउन देके चलता है तो सेटअप बन जाएगा प्रीवियस डे लो के ब्रेकडाउन वाला सेटअप। लेकिन अगर यहाँ पे मार्केट सपोर्ट लेता है तो बाइंग साइड यानी कि पॉजिटिव साइड पोजीशन तब तक मत लेना जब तक कि मार्केट 19,720 के ऊपर प्राइस सस्टेन नहीं करता। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट करके बताना एनालिसिस कैसे लग रहे हैं, नए हो सब्सक्राइब करना, बेल आइकन प्रेस करना जिससे आपको आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल सकेंगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे कंटेंट के साथ। Thank you.